नमस्का ट्विटर के पूर्व सीओ के बयान से भारत में नया स्यासिया खड़ा तैयार हो गया है गिरी सरकार की ज़्यादा चिंता इसलिए भी है क्योंकि मामला किसान आंदोलन से भी जुड़ा है दरसल सोचल मीडिया प्लेटफोर्म ट्विटर के पूरू सीओ जैक डोर्सी ने बड़ा रोप लगया है जैक डोर्सी का कहना है कि किर्सी कानून के खिलाफ भारत में हुवे विरोध प्रतशन के समय सरकार ने आलोचना करने वाले कई ट्विटर अकाउंट को ब्लोक करने के निर्देश दिये थे दोरसी ने दावा किया है कि भारासरकार की तरफ से उन पर दबाव बनाया गया था और ट्विटर को भारत में बंद करने की धमकी भी दी गई थी समाजवादी पार्टी ने इसे सर्मनाग बताते हुए कहा है कि भाजपसरकार अपनी ताना साही सोच का परदसन करके पूरे विश्व में भारत के लोकतंतर का अपमान कर रही है राष्टे लोकदन ने टिपनी की है कि कितना सर्मनाग है ये जानना कि हमने जिन्हें लोकतंतर की जिम्मेदारी दे रखी है उन्होंने लोकतंतर की आवाज दबाने का भरसक परियास किया कोंग्रेस की भी टिपनी आई है कोंग्रेस परवकता सुपीरिया ने कहा है कि ट्वीटर के फाउंडर और पूरु सीओ जैक डोरसी ने खुलासा किया है कि मोधी सरकार ने उन्हें धमकाया अगर किसान आंदोलन दिखाया तो ट्वीटर के ओफिस और क्रमचारियों के घर चापे पड़ेंगे ट्वीटर को भारत में बैन कर दिया जाएगा जब देश के किसान अपने हक की लड़ाई लड़ रहे थे तो प्रधार मंतरी मोधी उनकी आवाज दबा रहे थे आईटी राज्यमंतरी राजीव चंदर सेखन ने ट्वीट करते हुए जैक दोर्सी के आरोपो को जूटा भी करार दिया है ट्वीट क्या है कि है ट्वीटर के थ्यास में उस धुंदले दोर को साफ करने की कोशिस है जब ट्वीटर डोर्सी के कारेकाल में लगातार भारते कानूनों का उलंगन कर रहा था साल 2000 से लेकर 2022 तक ट्वीटर ने भारते कानोनों के मुताबिक काम नहीं क्या और जून 2022 से भारते कानोनों का अनुपालन सुरू क्या किसी को भी जेल नहीं हुई और नहीं ट्वीटर को बंद किया गया डोर्सी के कारेकाल के दोरान ट्वीटर को भारत की समपर्भूता और भारते कानूनों को सुविकार करने में समस्या थी